pension धारकों के लिए एक बार फिर से ज़बरदस्त खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक pension लाभार्थी हैं तो कृपया इस वीडियो को आप ज़रूर वॉच करिएगा। अब pension लाभार्थियों को हर महीने तीन हज़ार रुपये pension दी जाएगी। हालाँकि दोस्तों, सरकार की तरफ से जो हाल ही में pension दी जा रही है वह तिमाही pension यानी कि तीन हज़ार रुपये pension दी जाती है। वहीं दोस्तों, pension लाभार्थियों को हर महीने तीन हज़ार रुपये बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जाएंगे। यह pension किन लाभार्थियों को मिलने वाली है और कैसे हर महीने तीन हज़ार रुपये pension लाभार्थी ले सकते हैं, उसके बारे में हम आपको तमाम जानकारी देने जा रहे हैं। अगर आप एक pension लाभार्थी हैं या फिर आप नई pension बनवाना चाहते हैं तो कृपया इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहेगा, क्योंकि तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अब pension लाभार्थियों को हर महीने तीन हज़ार रुपये pension दी जाएगी, जिससे कि लाभार्थी अपना जीवन अच्छे से व्यतीत कर सकें। दोस्तों, आप सभी जानते ही हैं कि बुजुर्ग व्यक्तियों का कोई आय का साधन नहीं होता है। जो दिव्यांग व्यक्ति होते हैं उनके भी दोस्तों कोई आय का साधन नहीं होता है, वह भी ज़्यादा अधिक कार्य नहीं कर पाते हैं और विधवा महिलाओं के पास भी दोस्तों अधिक कार्य नहीं होता है। तो सरकार की तरफ से कई प्रकार की योजनाएं चलाई गई हैं। यह भारत देश में, भारत देश के हर राज्य में दोस्तों pension चलाई गई है। दोस्तों, जिनका लाभ लाभार्थियों, बुजुर्गों, विधवाओं, महिलाओं को और दिव्यांगों तक पहुंचाया जा सके। सीधा लाभ डीबीटी, डीबीटी के माध्यम से पहुंचाया जाता है। सभी pension लाभार्थियों की pension दोस्तों अभी ट्रांसफ़र कर दी गई है, लेकिन अब सभी pension लाभार्थी अगली pension का भी इंतज़ार कर रहे हैं। अगर आप भी ऐसे pension लाभार्थी हैं कि आपको अब तक pension का लाभ नहीं मिला है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, pension लाभार्थियों को हर महीने तीन हज़ार रुपये pension मिल पाएगी, वह कैसे, तो चलिए उसके बारे में भी आपको जानकारी दे देते हैं कि यह pension किन pension भोगियों को और कैसे यह pension मिल पाएगी। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए।
देखिए, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रदेश सरकार की तरफ से kushthavastha pension चलाई गई है, जिसके अंतर्गत हर महीने तीन हजार रुपये पेंशन लाभार्थी को दिए जाते हैं। हालाँकि यह पेंशन उन्हीं लाभार्थियों को मिल सकती है जो कुष्ठ रोग से ग्रस्त होंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके भी परिवार में कोई कुष्ठ रोग से ग्रस्त हैं तो आप इस पेंशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि कुष्ठ रोग क्या होता है तो आप गूगल क्रोम ब्राउज़र पर जाकर सर्च कर लीजिएगा कि कुष्ठ अवस्था रोग क्या होता है, जहां पर आपको तमाम जानकारी मिल जाएगी और बहुत से फोटोज़ भी मिल जाएगी, इसमें देखकर आप जान पाएंगे कि कुष्ठ रोग क्या होता है, कैसा होता है, और फिर आप दोस्तों आसानी से पेंशन को बनवा पाएंगे और इस रोग को भी पहचान पाएंगे। यह पेंशन एक divyang पेंशन है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है, यह एक divyang पेंशन है। पहले सरकार द्वारा इसे पच्चीस सौ रुपये पेंशन किया गया था, यानी कि पच्चीस सौ रुपये पेंशन हर महीने लाभार्थियों को दिए जाते थे, लेकिन प्रदेश सरकार द्वारा इसमें पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी की गई और यह बढ़कर अब तीन हज़ार रुपये हो गई है, जो कि लाभार्थियों के बैंक खाते में हर महीने तीन हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं। लाभार्थी को यह पेंशन divyang ना होने पर भी दी जाती है, यानी कि अगर आप divyang ना भी हैं, आपका कोई हाथ पैर या फिर शरीर का कोई भी अंग डैमेज नहीं है, तब भी आप यह पेंशन ले पाते हैं, ले सकते हैं। बस इसमें आप कुष्ठ रोग से ग्रस्त होने चाहिए। अगर आप कुष्ठ रोग से ग्रस्त हैं तो आप यह लाभ आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। इस पेंशन योजना के अंतर्गत दोस्तों कई नियम भी निर्धारित किए गए हैं, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगर divyang पेंशन बनवाने जाते हैं तो आपसे चालीस प्रतिशत का सर्टिफिकेट मांगा जाता है, यानी कि divyang पेंशन वही बनवा सकता है जिसकी दिव्यांगता चालीस प्रतिशत की होती है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि kushthavastha pension योजना में अगर आपका दोस्तों divyang सर्टिफिकेट, divyang सर्टिफिकेट अगर जीरो प्रतिशत का भी है तब भी आप यह पेंशन बनवा सकते हैं और हर महीने तीन हज़ार रुपये पेंशन आप प्राप्त कर सकते हैं।
अगर आप कुष्ठ रोग से ग्रस्त हैं और यह pension बनाना चाहते हैं तो इसमें आपको कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज भी चाहिए होंगे और वह दस्तावेज दोस्तों आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक की पासबुक पासबुक और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, आपका आय प्रमाण पत्र। ध्यान रहे, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आपका जो सालाना आय प्रमाण पत्र होना चाहिए वह छियालीस हज़ार अस्सी रुपये होना चाहिए। दोस्तों यह गांव वाले व्यक्तियों के लिए है जो ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं और जो शहरी क्षेत्र में निवास करते हैं। जो शहरी क्षेत्र में निवास करते हैं उनकी सालाना आय होनी चाहिए दोस्तों छप्पन हज़ार चार सौ साठ रुपये, तभी वह pension में अप्लाई कर पाएंगे। तो यह pension आप किसी भी नज़दीकी जन सेवा केंद्र पर जाकर बनवा सकते हैं। और दोस्तों जब आपकी pension के लिए अप्लाई हो जाए तो आपको अब जो भी प्रिंट होगा यानी जो भी फार्म होगा उसको प्रिंट आउट करवा लेना है। और दोस्तों अपने सभी दस्तावेज अटैच करके आपको जिला कार्यालय में जाकर जमा कर देने हैं। तो आपकी pension दोस्तों बहुत ही जल्दी बन जाएगी और आप फिर pension का लाभ भी ले पाएंगे। ध्यान रहे कि आपकी जो भी डिटेल्स होनी चाहिए सभी कागजातों में, सभी दस्तावेजों में एक समान होनी चाहिए, किसी में भी कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, अन्यथा दोस्तों आपकी pension रुक सकती है और आप फिर pension का लाभ नहीं ले पाएंगे। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और दोस्तों चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ आप तक पहुंच सके और आप उसकी जानकारी को सबसे पहले प्राप्त कर सकें। चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।